डॉक्टर साब दिमाख में कोई खयाल आ गया ना तो फिर वो जाता नहीं है बार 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 वही विचार चक्र दिमाख में घुमते रहते हैं एक बंदी ने कुछ मुझे इस तरह से सेज दिये तो दूसरा बंदा कुछ इस तरह से बोलता है कि जब भी मेरे साथ कुछ होता है न तो मैं उस पर विचार करने लगता हूँ कि ये मेरे साथ क्यू हुआ है कैसे हुआ है इसका कारन खोजने लगता हूँ ठीक है इस तरह से ऐ कि कुछ होता है तब मैं उसका कारण खोजने लगता हूँ इस तरह की कुछ से से तो इन से को हम लोग हमारे रेपेटरिल लेंगवज में किस तरह से ट्रांसलेट करेंगे वो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आयू तो मैं एक बहुत ही इंट्रेस्टिंग ऐसे सिंपल दो रूब्रिक्स लेकर आयू दोनों रूब्रिक्स में का डिफ्रेंसेशन आज हम लोग देखेंगे आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आयू दो इंपोर्टन रूब्रिक्स और वो रूब्रिक्स है फर्स्ट वन इस ड्वेल्स और दूसरा है ब्रूडिंग हम लोग ये दो समझेंगे और दोनों का डिफरेंसेशन भी साथ साथ में और दूसरी कौनसे रुब्रिक्स है कि जो इनके सेज के साथ में हम लोग confused हो सकते हैं वो भी हम लोग आज इस वीडियो के end में देखेंगे तो पहले हम लोग देखता है dwells मैंने first जो patient का say लिया था कि patient बोलता है कि डॉक्टर सर्फ एक बार दिमाग में कोई खयाल आ गया ना तो फिर वो जाता नहीं है बार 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 वही खयाल दिमाग में चलता रहता है तो ऐसे आपको बहुत सारे आपकी जब आप case taking लोगे तो बहुत सारे patients आपको इस तरह से कुछ बोलेंगे तो इस तरह से जब patient बोलता है तो क्या करता है वो क्या कर रहा है situation में well कर रहा है वेल कर रहा है मतलब क्या कि इसका सिंपल सा डिशनरी मिनिंग हम जब देखेंगे तो एक चीज को बार-बार धोराना ये एक होता है दूसरा होता है निवास करना समय बिताना ऐसे कुछ इस तरह से उसके डिशनरी मिनिंग है तो हम लोग ड्वेल्स मतलब के से समझते हैं हमारे पेशन्स में पहले ड्वेल्स को उसके बाद हम लोग समझेंगे ब्रूडिंग को ड्वेल्स में क्या होता है ड्वेल्स में जो भी बंदा होता है वो क्या करता है कि जो भी इवेंट्स उसके लाइफ में होते है ऐसे इवें से उठाके उसके back of the mind में store करके रखता है तो यह इस situation में वो frozen stage में चला जाता है frozen stage में जाने के बाद में वो क्या करता है कि जो भी events उसने उसके दिमाग में back of the mind store करके रखे तो कोई external stimuli जब भी उसको आता है तो वह वापस वह उन्ट से वह ताजे हो जाते हैं तो यह ऐसा होता है कि ड्वेल्स में तब ड्वेल्स में बंदा क्या करता है सिर्फ एक frozen stage में रहता है बार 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 उसके जो moments उसके unlike में हुए हैि उसकी revision करता रहता है उसको सोचता रहता है वह कोई action नहीं होती कुछ नहीं होता है सिर्फ सोचता रहता है उसरके दिमाग में उस thoughts आते रहते वह thoughts उसको परिशान करते हैं और यह जो परिशान करने वाले thoughts है यह हम लोग हमारे तो इस ड्वेल्स को न हम लोग एक चोटे से एक्जमपल के साथ में कोर्लेट करते हैं जो काउ होती न काउ वो रुमिनेट्स करती है मतलब क्या न कि जैसे कि जो गाय होती है वो उसको जब कुछ खाने को मिलता है तो फटा-फट फटा-फट खा लेती है खाने के बाद में वो क्या करती है जो भी उसने स्टोर करके रखा है उसको फिर से बाहर निकलती है और उसको चबाते बैठती है जब उसके फ्री टाइम में तो सेम यही ऐसा के उठा कि आप ड्वेल्स में क्या करता है बंदा कि जब भी उसके साथ में कोई इवेंट्स होता ह तो वह स्टोर करके रखता है जब भी आती है आती है यह च्टोर कर रहा है स्टोर कर रहा है उसके बाद में जब उसको फ्री टाइम में रहता है यह कोесь सुलिश में तो जैसे कि कोई बंद ağ को बूलेगा की सर जी शेbacks मेरे साथ कुछ इस तरह से हुआ है और आज भी वह दिमाग में मेरे आज भी मेरे दिमाग में वह खयाल आते रहते वह थोट्स आते रहते आज भी मुझे वह बाते याद आती रहती है ठीक है तो यह हो गया ड्वेल्स को क्वालिफाई केसे करेंगे हम लोग जब भी बंदा आपने को बोलता है कि डॉक्टर साप दीमाग में कोई खयाल आ गया ना तो फिर वो जाता नहीं तो इस पर हम लोग एक सिंपल सा एक परसन को कुशन डालेंगे वो कुशन कुछ इस तरह से फिर आप क्या करते हो जब भी ऐसे खयाल आता है तो आप उस पर क्या करते हो बंदे ऑपना dwells stamp out हो गया तो जो गटेखनें अब्या हम ब्रूडिंग को कैसे समझेंगे वेक ब्रूडिंग में क्या होता है ना कि ग्षृ भी भूडिंग जो हैना ब्रूडिंग यह वर्ड सोचे कि हमने कहां यूस किया हूँआा है इसे कहां ज्यादा यूस करते हैं च्छे होता है कि जो भी हैं होती एप ईक्दम टाइर लेशली उस इक्स के उपर बैठती है शीएधय वास पास से बून अननेसेसरी पूम आप स साथ है कंटिनियोइस सबाद साथ है और ऊस थार्स पर वो बन्रा क्या श्रोड करता है । जो भी थौर्च रहते उसके ऊपर वो ब्रूड करता है ब्रूड करता है मतलब क्या कि ब्रूडिंग में क्या होता है एक ऐसी प्रोसेस है कि जिसमें से एक प्रोड़क्ट बहार निकलता है ड्वेल्स में ऐसा नहीं होता है ड्वेल्स में सिर्फ एक फ्रोजन स्टेज है और ब्रूडिंग में क्या होता है कि एक उस thoughts के उपर वो विचार करता है और विचार सोच कर सोच कर उसमें से एक product बाहर निकालने की कोशिश करता है जरूरी नहीं है not necessarily कि जो भी वो सोच रहा है जो भी वो product निकालने की कोशिश करता है जो भी conclusion निकालने की कोशिश करता है वो conclusion सही ही हो या उसमें से कुछ productive बाहर ज़रूरी नहीं वह कुशिश करता हैं मतलब वह अपने आपको करके रखता है लड़का है वह उसके एक्जांप में फई लो जाता है वह फेल हो जाता है न ह 들ала कि मैंने ठीजी carne में एक्जाम नहीं देना चाहिए था मैंने ड्रॉप लेना तो अच्छा रहता मैंने यह एकजाम दी इसके वजह से ऐसा हो गया नहीं देता तो अच्छा रहता प्रफल कुछ इस तरह से वह सोचता है अभी बंदा हैं वह बोलता है कि मैं दिन भर यही सोचता रहता हूँ कि मैं मेरे जिन्दगी में क्यों प्रोग्रेस नहीं कर पाया क्या गलती हो गई मेरी क्यों मैं इस तरह से हूँ मेरे से क्या ऐसा हुआ कि मैं मेरे जिन्दगी में प्रोग्रेस नहीं कर पाया एसा कुछ say's देते है पेशेंट अपने को तो वह भी brooding में जाते हैं आप लोगों को समझा dwells में क्या होता ह। कि dwells में एक simple सा वो person एक frozen stage में रहता है Brooding में वो एक product निकालने की कोशिश करता है उसके thoughts की उपर बैप कर यानि कि conclusion निकालता है ज़रूरी ने उसमें से कोई अच्छा ही वह conclusion निकाले जब conclusion निकालने में असमर्थव भी रहा तो भी वह क्या कर रहा है वहार brood कर रहा है अभी यह जो brooding और dwells यह दो रुब्रिक्स है और दो patients के अलग-अलग thoughts से repetry में कुछ और रूब्रिक्स हैं फ़र्स रूब्रिक अलग-अलग म मैं क्या होता है अना Mole सा अलग में क्या करता है बनता पेशन्ट में सिर्फ और सिर्फ नजर रखे रहता है जो भी उसके साथ होता है या जो भी उसके वह डिसिव्ष प्रोसस में से गुजरता है तो उस प्रोसेस पर वो क्या करता है सिर्फ नजर रखे रहता है वहाँ पे होता है अलर्ड एक पेशेंट होता है वो बोलता है कि सर मुझे ना पेट में ट्यूमर है तो मैं हर मैने योजी करा के देख लेता हूँ उसकी मेरी ट्रेटमेंट तो पुरी हो चुकी है पर हर मैने में मैं योजी करा के देख लेता हूँ कि वो बढ़ा तो नहीं वापस तो नहीं आ गया पर दवाई वगरे उसके लिए कुछ चालू नहीं है बला मेरी सिर्फ मैं हर मैने में सोनोग्राफी तो ज़रूर कराता ही हूँ तो यह जो से सिंपल सा यह होता है अलर्ट में बंदा क्या करता है सिर्फ वाच रखता है उसके उपर वाच रखता है कि वह कुछ थोड़े ही साइन सिंप्टम दिखेंगे तब वो एक्शन लेंगा उसके पहले वो कोई एक्शन नहीं लेगा यह होता है अलर्ट अभी एक और रुब्रिक है जिसे अलर्ट से हम लोग डिफरेंशेट करेंगी वह है कॉशियस कॉशियस में क्या होता है ना जो बंदा होता है बिमारी बढ़ने से पहले ही पूर्व साहुधानी बरता है जैसे एक सिंपल से एक्जामपल पैसे मैं आपको बताती हूं कॉशियस क्या होता है बंदा बोलता है उसको पाइल्स की तकलिफ होती है तो वो बोलता है कि ना अब मैंने न मिर्च मसाला भार का जंकफूर खाना कंप्लेटली बंद कर दिया है क्यों क्योंकि मुझे पाइल्स की तकलिफ है नजाने इस खाने के वज़े से वह पाइल्स पढ़ना जाए इसलिए मैंने यह सब डॉक्टर सब छोड़ दिये खाना तो यह हो गया कॉशियस मतलब क्या अभी उसको पाइल्स क हो नहीं रही है और आगे जाके ना हो इसलिए वह पहले से ही प्रिकॉशन ले रहा है वह होता है कॉशी यह रुपक के साथ-साथ चलता है वह कन में तो में क्या होता है कि जो बंदा उता है अब उसको तकलिफ हो चुकी होती आ और तकलीब होने के बाद में वो जो उसके लिए केयर करता है वो होता है केयरफुलनेस अभी जो कुछ भी हुआ है अब बीमारी में मुझे और ज़्यादा तकलीब ना हो उसके लिए मैं क्या क्या कर सकता हूँ वो जो कुछ भी चीजे करता है वो होता है केयरफुलनेस जिसे एक छोटा सा एक्जांपल देती हूं कि एक लड़का था उसके दात में बहुत जादा दर्थ था बहुत जादा दर्थ था और वह आया तो उसने क्या किया ना जो उसका हाथ होता है वह हाथ को कुछ इस तरह से पकड़ कर पकड़ कर बेठा था कुछ बोलनी रहा है कुछ ने कर रहा है कुछ ने कर रहा है तो उसके घरवाली आये उसको मैंने जर्स पूछा कि क्या हो गया उसको तो उसके ममी ने ऐसा बोला कि उसको सुबह से दात का दर्थ हो रहा है तो मैंने बहुता है तो उसकी ममी बोलती है कि वह बोलने लगता है न नहीं होगा इसलिए वह ऐसा पकड़ के बेटा है तो यहां पर मैंने क्या लिया केरफुलनेस लिया था और उसको ब्राइवनिया दिया था तो यह चोटे-चोटे हमने कुछ आज पेशन के सेज देखे कुछ थौर्स देखे और कुछ रूब्रिक्स का डिफरेंसेशन देखा आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए मेरे वीडियो को लाइक कीजिए और जादा से जादा इस वीडियो को शेयर कीजिए ताकि होमेपती हम लोग सब तरब स्प्रेड कर सकें तैंक्यू